हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप अच्छे होंगे। आज के लेक्चर में हम लोग पढ़ने वाले हैं nernst's equation के बारे में, लेकिन nernst's equation को पढ़ने से पहले हमें Gibb's Free Energy के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। तो हम लोग आज क्या करते हैं, पहले nernst's equation पढ़ने के पहले हम लोग पढ़ते हैं Gibb's Free Energy के बारे में। गिब्स एनर्जी होती क्या है, उसका फॉर्मूला जो है हम लोग पहले जनरेट कर लेते हैं, देन फिर हम लोग nernst's equation के बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले जो Gibb's Free Energy होती है इसको डेल्टा जी से हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं, और डेल्टा जी होता क्या हमारा नॉन मैकेनिकल वर्क डन होता है। डेल्टा जी होता है हमारा नॉन मैकेनिकल वर्क डन। तो डेल्टा जी हो गया हमारा नॉन मैकेनिकल वर्क डन। लेकिन अगर कोई हम सिस्टम ऐसा ले रहे हैं जहां पे सिर्फ और सिर्फ electrical work done take place, ठीक है, केवल और केवल इलेक्ट्रिकल वर्क डन ही हमारा हो रहा है, यानी कि if in the system only electrical work done take place, in the system only electrical work done, work done take place, तब ये क्या हो जाएगा कि जो हमारा नॉन मैकेनिकल वर्क डन है ये इलेक्ट्रिकल वर्क डन के बराबर हो जाएगा, यानी कि नॉन मैकेनिकल वर्क डन ये जो है इलेक्ट्रिकल वर्क डन के बराबर हो जाएगा, यानी वर्क डन हमारा जो है वो दोनों इक्वल हो गए हैं। अब बात करते हैं कि इलेक्ट्रिकल वर्क डन क्या होता है, यानी कि यहाँ से हम लोग सिंपल वे में रिप्रेजेंट कर सकते हैं कि डेल्टा जी जो है हमारा वो डब्ल्यू इलेक्ट्रिकल के बराबर हो गया है। ओके, देन फिर हम लोग समझते हैं कि जो हमारा डब्ल्यू इलेक्ट्रिकल है ये क्या होता है, इसके बारे में जो है समझते हैं कि डब्ल्यू इलेक्ट्रिकल क्या है हमारा। तो आप लोगों ने फिजिक्स में या Chemistry में कहीं पे भी फॉर्मूला पढ़ा होगा कि जो हमारा वर्क डन होता है क्या होता है, इलेक्ट्रिकल वर्क डन, ये होता है वोल्टेज और इनटू चार्ज, ठीक है। तो V हमारा क्या हो गया, वोल्टेज, और Q हो गया हमारा चार्ज। इसके बाद फिर चार्ज की अगर बात करें तो चार्ज कैसे निकालेंगे। तो चार्ज के लिए क्या होता है कि सिंपल सा Z I N F. यहाँ पे जेड क्या है हमारा, कितना चार्ज है इसके ऊपर, ये क्या है नंबर ऑफ कितने आयन हैं, या अगर Chemistry की बात करेंगे तो आयन की बात करेंगे, और आयन पे कितना चार्ज है उसके बारे में बात करेंगे, और एफ है हमारा फैराडे नंबर, ठीक है। तो यहाँ से अगर डब्ल्यू इलेक्ट्रिकल हमें निकालना होगा तो डब्ल्यू इलेक्ट्रिकल हमारा बन जाएगा डब्ल्यू इलेक्ट्रिकल, ये हो गया Z I N F into V, ठीक है। अगर हम यहीं पे इलेक्ट्रॉन की बात करते, ठीक है, नेक्स्ट स्लाइड पे आते हैं कि अगर हम लोग इलेक्ट्रॉन की बात करते हैं कि फॉर एन इलेक्ट्रॉन, क्योंकि Chemistry है तो Chemistry में हम लोग इलेक्ट्रॉन्स की ही बात करेंगे। फॉर एन इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन के लिए जेड आई की वैल्यू क्या हो जाएगी, इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कितना होता है माइनस वन, तो जेड आई की वैल्यू हो गया माइनस वन। तो हमारा यहाँ से जो वर्क डन निकल के आया डब्ल्यू इलेक्ट्रिकल, वो हो गया माइनस एन एफ वी, ठीक है। यानी कि डब्ल्यू इलेक्ट्रिकल हमारा किसके बराबर था, डेल्टा जी के बराबर था, और डेल्टा जी किसके बराबर हो गया हमारा माइनस एन एफ वी के बराबर, ठीक है। लेकिन अगर हम electrochemistry की बात करें, क्योंकि हम लोग चैप्टर पढ़ रहे हैं electrochemistry, तो electrochemistry में जो हमारा वी होता है यानी कि पोटेंशियल जो है उसको हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं ई से, ठीक है। तो वी अगर बात करें in electrochemistry, in electrochemistry V represented by E, ठीक है, वी को इसे रिप्लेस कर दे रहे हैं तो ये हो जाएगा delta G is equal to minus N F E. तो ये हमारा फॉर्मूला जो है Gibb's Free Energy का फॉर्मूला निकल के आ गया। Gibb's Free Energy होती क्या है, माइनस एन एफ ई, ठीक है। तो ये आपको फॉर्मूला जो है बिल्कुल याद ही कर लेना है, भूलना नहीं है बिल्कुल भी, ठीक है। अगर हम स्टैंडर्ड कंडीशन इसी क्वेश्चन पे स्टैंडर्ड कंडीशन लगा दें, ठीक है, स्टैंडर्ड कंडीशन क्या होंगी हमारी, अगर स्टैंडर्ड कंडीशन की बात करें तो स्टैंडर्ड कंडीशन हो जाएंगी, हमारा टेम्परेचर क्या हो जाए हमारा 25 डिग्री सेल्सियस। इसके पहले हम लोगों ने स्टैंडर्ड के बारे में बात कर चुके हैं। प्रेशर क्या होना चाहिए, 1 बार होना चाहिए।
और कंसंट्रेशन जो होना चाहिए वो वन मोलर कंसंट्रेशन हो जाए, ठीक है। तो ये हमारी स्टैंडर्ड कंडीशन हो गई। तो जब स्टैंडर्ड कंडीशन पे गिब्स फ्री एनर्जी की बात करेंगे तो ये डेल्टा जी नॉट से रिप्रेजेंट करते हैं स्टैंडर्ड कंडीशन को डेल्टा जी नॉट से, और ये इक्वल टू हो जाएगा minus N F E naught, minus N F E naught. तो ये हो गया हमारा स्टैंडर्ड गिब्स फ्री एनर्जी। एक ही फॉर्मूला याद करना है कि delta G equals to N E F, ठीक है। ये फॉर्मूला याद हो गया। सब जो है जितने भी प्रॉपर्टीज हैं वो सब हम लोग कर लेंगे, चाहे स्टैंडर्ड वाली हो या फिर नॉन स्टैंडर्ड वाली हो। फिर बात करते हैं कि अगर गिब्स फ्री एनर्जी जो है कैसी प्रॉपर्टी होती है, इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। हम लोगों ने फॉर्मूला ड्राइव कर लिया है, पर प्रॉपर्टी की बात कर लेते हैं कि कैसी प्रॉपर्टी होती है। जैसे सपोज आपको दो इक्वेशन दी हुई हैं और दोनों इक्वेशन का डेल्टा जी दिया हुआ है। सपोज एक इक्वेशन का दिया हुआ है जी वन एंड दूसरे का दिया हुआ है जी टू। ये जी वन वाला जी वन नहीं है, राम, अ, रावण मूवी वाला, ठीक है। तो डेल्टा जी वन और जी टू, और आपसे कैलकुलेट करवाएं कि डेल्टा जी थ्री की वैल्यू कैलकुलेट करके बताइए। तो यहां से डेल्टा जी थ्री क्वेश्चन निकल के आ जाता है delta G one plus delta G two, ठीक है। यानी कि गिब्स फ्री एनर्जी हमारी क्या होती है, एडिटिव प्रॉपर्टी होती है। कैसी प्रॉपर्टी है हमारी, एडिटिव प्रॉपर्टी है। यहीं से अगर इसकी वैल्यू रख दी जाए तो डेल्टा जी थ्री की वैल्यू क्या हो जाएगी, minus N three F G three. Delta G one की value minus F E one plus delta G two की value minus N two F E two, ठीक। तो सब जगह से अगर माइनस कॉमन ले लेंगे कट जाएगा एंड एफ भी दोनों तरफ से कट जाएगा, तो बचेगा क्या यहाँ से, सॉरी यहाँ पे है ई थ्री, तो बचेगा क्या, E three is equal to N one E one plus N two E two upon N three. तो यहाँ से इस फॉर्मूले से हम लोग क्या निकाल सकते हैं कि अगर किसी भी रिएक्शन का दो सेल पोटेंशियल दिए हों ई वन और ई टू, तो तीसरा सेल पोटेंशियल पूछें तो आप तीसरा सेल पोटेंशियल निकाल लेंगे यहाँ से, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि गिब्स फ्री एनर्जी से ही डिराइव होता है। दूसरा ये जो ई होता है यानी पोटेंशियल जो होता है हमारा, ये इंटेंसिव प्रॉपर्टी होती है। कैसी प्रॉपर्टी होती है, इंटेंसिव प्रॉपर्टी होती है।
और जो भी इंटेंसिव प्रॉपर्टीज होती हैं, ठीक है, ये डेल्टा जी हमारा क्या था, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी था। जो भी एक्सटेंसिव प्रॉपर्टीज होती हैं उनको डायरेक्ट ऐड कर सकते हैं, लेकिन जो इंटेंसिव प्रॉपर्टी होती हैं उनको हम डायरेक्ट ऐड नहीं कर सकते हैं, इसीलिए इसके कोफिशिएंट से मल्टीप्लाई किया गया, जितने नंबर ऑफ आयंस होंगे उससे मल्टीप्लाई किया गया है, ठीक है। तो नेक्स्ट हम लोगों ने ये देख लिया कि गिब्स फ्री एनर्जी होता क्या है, ठीक है। तो गिब्स फ्री एनर्जी का फार्मूला ड्राइव कर लिया हम लोगों ने, उससे जो है पोटेंशियल कैसे निकालेंगे वो भी हम लोगों ने जान लिया है। दूसरी चीज़ कि अगर इसमें एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है वो नोट कर लेना है आपको कि कोई भी रिएक्शन स्पॉन्टेनियस रिएक्शन होगी तो डेल्टा जी की वैल्यू क्या होगी, तो ये नोट कर लेना। फॉर स्पॉन्टेनियस रिएक्शन, कोई भी स्पॉन्टेनियस रिएक्शन है, ठीक है, तो इसके लिए डेल्टा जी जो है वो ऑलवेज निगेटिव होगा, ठीक है। स्पॉन्टेनियस रिएक्शन के लिए इंपॉर्टेंट हो गया कि स्पॉन्टेनियस रिएक्शन के लिए डेल्टा जी की वैल्यू ऑलवेज निगेटिव होनी चाहिए। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं, अब अपने मेन कंटेंट पे आते हैं nernst's equation पे। मेन टॉपिक हमारा nernst's equation, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हर एग्जाम में पूछा ही जाता है। फॉर्मूला तो इसका बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो ये अच्छे से अब समझ में आएगा क्योंकि यहाँ पे गिब्स फ्री एनर्जी का इन्वॉल्वेशन है, ठीक है। अब हम लोग जान देखते हैं कि nernst's equation डिराइव कैसे करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं in term of delta G, in term of delta G, delta G के टर्म में हम लोग डिराइव करवाते हैं। तो डेल्टा जी का स्टैंडर्ड गिब्स फ्री एनर्जी के साथ, यानी जी का जी नॉट के साथ क्या रिलेशन होता है वो हम लिख दे रहे हैं कि delta G equal to delta G naught plus R T L N Q. यहाँ पे क्यू क्या है वो भी जान लेते हैं कि क्यू हमारा क्या है, रिएक्शन कॉशिएंट। क्या है, रिएक्शन कॉसेंट, ठीक है। जो भी हमारा रिएक्शन कॉसेंट है वो भी हम लोग देखेंगे कि रिएक्शन कॉसेंट को लिखते कैसे हैं। तो क्यू हमारा क्या है, रिएक्शन कॉसेंट है, उसके बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे कि कैसे रिएक्शन कॉसेंट को लिखते हैं, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं, ये इक्वेशन आपको याद कर लेनी है कि delta G equal to delta G naught R T L N Q. Then फिर अगर हमें ये क्या है, नेचुरल लॉग है, नेचुरल लॉग को हमें बेस टेन में कन्वर्ट करना हो तब क्या करते हैं, नेचुरल लॉग दिया हुआ है, नेचुरल लॉग को बेस, नेचुरल लॉग को अगर बेस टेन में कन्वर्ट करना होता है तो two point three zero three से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये बेस टेन में कन्वर्ट हो जाता है। ठीक, तो इसी क्वेश्चन को हमको बेस टेन में अगर कन्वर्ट करना होगा तो ये बन जाएगा delta G equals to delta G naught plus two point three zero three R T log Q. ठीक है, यहाँ पे टेम्परेचर क्या है, टेम्परेचर हमारा केल्विन में होना चाहिए, जो टेम्परेचर होगा वो केल्विन में होना चाहिए। क्यू क्या है हमारा, आप लोग पहले ही जान चुके हैं, रिएक्शन कॉन्स्टेंट है। आर क्या है हमारा, गैस कांस्टेंट है, आर जो है वो गैस कांस्टेंट है। ठीक है, तो यहाँ पे आर की वैल्यू क्या रखेंगे वो भी लिख लेने हैं, एट पॉइंट थ्री वन फोर रखना है यहाँ पे। ठीक है, डेल्टा जी क्या है, गिब्स फ्री एनर्जी कब है, स्टैंडर्ड स्टेट में, delta G naught standard Gibbs free energy है, स्टैंडर्ड गिब्स फ्री एनर्जी है। और डेल्टा जी क्या है, गिब्स फ्री एनर्जी है। ठीक है, किसी भी स्टेट में, यानी कि any state Gibbs free energy कब है ये, एनी स्टेट, किसी भी स्टेट में जो है ये गिब्स फ्री एनर्जी है। अब इसके आगे इनकी वैल्यूज रख देते हैं। अभी हम लोगों ने पढ़ा हुआ है कि डेल्टा जी, डेल्टा जी क्या होता है, डेल्टा जी की वैल्यू क्या होती है, माइनस एन एफ ई, और डेल्टा जी नॉट की वैल्यू क्या होगी, इसको भी लिख लेते हैं। डेल्टा जी नॉट क्या होगा, minus N F E naught. ठीक, अब ये वैल्यूज उठा के हम लोग चाहे इक्वेशन वन में पुट कर दें या इक्वेशन टू में पुट कर दें, ठीक है, किसी भी एक इक्वेशन में पुट कर देते हैं। सब, सबसे पहले हम क्या करते हैं कि इस फर्स्ट इक्वेशन में पुट कर देते हैं। यहां से जब इक्वेशन पुट करेंगे तो ये इक्वेशन कुछ ऐसे बनेगी, ये बन गया minus N F E is equal to minus N F E naught and then plus क्या दिया हुआ है हमारा, R T L N Q. यहां से बोथ साइड में अगर डिवाइड कर दें एन एफ से और माइनस कॉमन ले लें, यानी कि माइनस एन एफ से बोथ साइड अगर डिवाइड कर दें, क्या बनेगा यहां से, E is equal to E naught minus R T upon N F L N Q. ठीक है, तो ये हमारा nernst's equation बन गई।
ये nernst's equation हमारी बन गई, ठीक है। लेकिन इसको और सिंप्लीफाई करते हैं, एट स्टैंडर्ड कंडीशन लगा देते हैं, एट 25 यानी कि रूम टेम्परेचर की बात कर लेते हैं 25 डिग्री सेल्सियस, और टेम्परेचर हमने रख दिया है 298 केल्विन, ठीक है। स्टैंडर्ड टेम्परेचर और 25 डिग्री सेल्सियस पे 298 केल्विन होगा, ठीक। तब यहाँ पे क्या होगा, और इसको जो है बेस 10 में भी कन्वर्ट कर लेते हैं साथ में, तब बन जाएगा E equals to E naught minus two point three zero three R T upon N F log Q, ठीक है। अब यहाँ से हम लोग आर की वैल्यू रखते हैं और टेम्परेचर जो भी हमारा टेम्परेचर हमने दिया हुआ है 298 केल्विन और फैराडे नंबर, अभी एफ क्या होता है, एफ होता है हमारा फैराडे कांस्टेंट, फैराडे कांस्टेंट, और इसकी वैल्यू क्या होती है 96500, ये भी वैल्यू पुट कर देते हैं। तो एक सिंपल सा इधर कैलकुलेशन कर लेते हैं साइड में अपने लिए कि 2.303 आर टी अपॉन एफ की वैल्यू होती क्या है, कितनी आएगी निकल के, इसकी कैलकुलेशन करके डायरेक्ट यहाँ पे पुट कर दें तो ये हो जाएगा 2.303, आर की वैल्यू रख दिया 8.314 एंड टेम्परेचर रख दिया 298 अपॉन एफ की वैल्यू आ गई 96500। तो आप लोग इसको सॉल्व करना, सॉल्व करके देखना कितना आएगा, मैं वैल्यू बता दे रहा हूँ। इसकी वैल्यू आती है 0.0591, इसके आसपास आएगी। तो यहाँ से हम लोग ये वैल्यू डायरेक्ट उठा के इस इक्वेशन में पुट कर देते हैं। जैसे ही डायरेक्ट इक्वेशन में पुट करेंगे ये बनेगा E is equal to E naught minus zero point zero five nine one upon N बचा था नीचे, एन लॉग क्यू। तो ये हमारा प्रॉपर nernst's equation का डेरिवेशन हो गया है, ठीक है। आप लोग वीडियो को पॉज करके अपनी कॉपी में चाहे नोट्स बना लो या फिर स्क्रीनशॉट ले लो और स्क्रीनशॉट को जो है इकट्ठा जो है अपने पास रख लो। अभी इसमें हम लोग बात करते हैं ये क्यू की, यानी कि रिएक्शन कॉन्स्टेंट कैसे हम लोग लिखेंगे, ठीक है, उसकी बात करते हैं। सपोज कोई हमारी क्वेश्चन है, अभी हम लोगों ने इसके पहले जो है पढ़ा हुआ है डैनियल सेल। तो डैनियल सेल एक एग्जांपल लिखते हैं कि डैनियल सेल में हमने नेट सेल रिएक्शन क्या लिखी थी, जेड एन जिंक क्या था, सॉलिड स्टेट में था, plus C U two positive, और ये क्या था, एक्वस स्टेट में था। यहाँ से जो प्रोडक्ट बन रहा था वो बन रहा था Z N two positive aqueous state में और प्लस सी you solid. अगर यहाँ से हमें क्यू की वैल्यू निकालनी हो तो क्यू की वैल्यू कैसे निकालेंगे, क्यू की वैल्यू की concentration of product divided by concentration of reactant, यानी कि कंसंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट को रिएक्टेंट के कंसंट्रेशन से डिवाइड कर देते हैं। लेकिन एक चीज यहाँ पे हमें जानना है, कंसंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट तो हमारा ये हो गया प्लस सी यू ये सॉलिड है, अपॉन यहाँ से हो गया जिंक और यहाँ से हो गया सी यू टू पॉजिटिव। पर इसमें देखना कि जो हमारा कॉपर है ये क्या है, सॉलिड स्टेट में है, तो जो भी सॉलिड में होंगे उनके कंसंट्रेशन को निगलेक्ट कर देते हैं और सिर्फ जो आयनिक फॉर्म में होते हैं उनके कंसंट्रेशन को लिखते हैं। यानी कि हमारा क्यू क्या बन जाएगा यहाँ से, Z N two positive upon C U two positive, ठीक है। यानी कि ऐसे लिख सकते हैं कि concentration of product divided by concentration of reactant, कौन से रिएक्टेंट, जो भी हमारे आयनिक फॉर्म में होंगे, ठीक है। तो ये हमने डिराइव कर लिया कि क्यू की वैल्यू क्या होती है, ये भी हमें पता चल गया है। देन हम अब क्यू की वैल्यू को उठा के nernst's equation में पुट कर दें। जैसे ही nernst's equation पुट करेंगे तो कुछ इक्वेशन हमारी ऐसे बनेगी, E cell equal to E naught cell minus zero point zero five nine one upon, अभी यहाँ पे एन की वैल्यू क्या है, एन की वैल्यू अपॉन एन था यहाँ पे, तो एन की वैल्यू, एन की वैल्यू क्या आएगी वो देखते हैं। इस इक्वेशन से एन की वैल्यू निकालते हैं। यहाँ पे ऑक्सीडेशन स्टेट का चेंज देखो, यहाँ पे क्या है, जीरो है, यहाँ प्लस टू में गया, यहाँ पे टू में है और यहाँ पे जीरो में गया, यानी कि ऑक्सीडेशन स्टेट में क्या चेंज हो रहा है, टू का, यानी एन की वैल्यू क्या हो जाएगी हमारी टू। यहाँ पे एन की वैल्यू को हम लोग पुट कर देते हैं, जो हमारी एन की वैल्यू आ गई है वो आ गया टू, और ये हो गया log Z N two positive upon C U two positive. तो ये हमारा nernst's equation जो है बन गया डैनियल सेल के लिए। अब यहीं पे कंसंट्रेशन जेड एन टू पॉजिटिव का जो दिया होगा और सी यू टू पॉजिटिव का जो कंसंट्रेशन दिया होगा वो कंसंट्रेशन रख देंगे और अपनी इक्वेशन को सॉल्व कर लेंगे। तो ये कुछ हमारा जो है nernst's equation के बारे में हम लोगों ने सीखा है, और साथ-साथ में जो है सीखा है हम लोगों ने Gibb's Free Energy के बारे में और कैसे रिएक्शन कोशेंट को लिखते हैं उसके बारे में हम लोगों ने समझा है। ठीक है, तो लेक्चर सबको पसंद आया होगा आई होप। और साथ-साथ में अगर आपको कुछ नया टॉपिक पढ़ना है, कुछ नया जानना है, तो वो भी आप लोग कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में ईमेल आईडी दी हुई है, वहाँ पे जाके आप लोग मेल कर सकते हैं। ठीक है, चैनल को आप लोगों को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, दोस्तों के साथ शेयर करना है, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा मुझे मोटिवेशन मिले और जल्दी से जल्दी मैं वीडियो बना बना के आपके साथ शेयर कर सकूं। Okay, thank you.